नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में एक Raja और उसके Mantry की स्टोरी लेकर आया हूं, जिससे आप इंग्लिश translation की प्रैक्टिस करेंगे। जो बिगनर हैं, जिनको हिंदी स्टोरी को इंग्लिश में ट्रांसलेशन करने में प्रॉब्लम होती है, ये वीडियो उनके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। Because दोस्तों ये स्टोरी में आपको काफ़ी इंटरेस्ट आने वाला है। दोस्तों इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए और कमेंट करना ना भूलिए। तो आप वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्टोरी का पहला सेंटेंस है, एक बार एक Raja के पास एक Mantry था जो विश्वास करता था कि सब कुछ अच्छा होता है। दोस्तों ये वाला सेंटेंस है कॉम्प्लेक्स का, क्योंकि इसमें दोस्तों दो क्लॉज हैं। इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना होगा एक बार की इंग्लिश वंस। इसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे सब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में सब्जेक्ट है एक Raja, और एक Raja की इंग्लिश लिखेंगे ए किंग। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और इस वाले सेंटेंस में वर्ब है पास था, और पास था की इंग्लिश लगाएंगे दोस्तों हैड। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना होता है ऑब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है एक Mantry, और एक Mantry की इंग्लिश लगाएंगे आ मिनिस्टर। और दूसरी क्लॉज के स्टार्ट में दे रखा है जो, और जो की इंग्लिश लगाएंगे यहाँ पर हु। दोस्तों यहाँ पर हु जो है वो एक सब्जेक्टिव प्रोनाउन है। इसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे वर्ब, और वर्ब है इसमें विश्वास करता था, और दोस्तों इसकी इंग्लिश लिखेंगे बिलीव्ड। इसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे की की इंग्लिश, और दोस्तों यहाँ पर की की इंग्लिश आएगी दैट। इसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे सब कुछ, और इसकी इंग्लिश आएगी एवरीथिंग। अब दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें होता है, और होता है कि इंग्लिश लिखेंगे हैपेंस। और इसमें ऑब्जेक्ट है अच्छा, और अच्छा की इंग्लिश लिखेंगे फॉर the best. तो आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसमें फॉर क्यों लगाया, तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर जो है वो के लिए का सेंस आ रहा है। जैसे कि मैं कहूँ सब कुछ अच्छे के लिए होता है, तो यहाँ पर हिंदी में तो के लिए नहीं है, लेकिन दोस्तों ये इंग्लिश में आपको इस तरह से ही लिखना होगा। दोस्तों अगला सेंटेंस है, एक दिन तलवार से अभ्यास करते समय Raja की बाएं हाथ की छोटी उंगली कट गई। एक दिन की इंग्लिश लगाएंगे इसमें वन डे। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है समय की इंग्लिश, और समय की इंग्लिश लिखेंगे यहाँ पर वाइल। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें अभ्यास करते, और अभ्यास करते की इंग्लिश लिखेंगे एक्सरसाइज। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है ऑब्जेक्ट तलवार से, और दोस्तों तलवार से इसकी इंग्लिश आएगी विद स्वार्ड।
इसके बाद दोस्तों हम करेंगे दूसरी क्लॉज को ट्रांसलेट, Raja की इंग्लिश the king. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें कट गई, और कट गई की इंग्लिश लिखेंगे गॉट कट। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है छोटी उंगली की इंग्लिश, और दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी लिटिल फिंगर। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है बाएं हाथ की इसकी इंग्लिश, तो इसकी इंग्लिश आएगी दोस्तों ऑफ his right hand. दोस्तों स्टोरी का अगला सेंटेंस है, तब उसके मंत्री ने कहा जो कुछ होता है अच्छे के लिए होता है। दोस्तों इस सेंटेंस की ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है तब की इंग्लिश then. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट है उसके मंत्री, और उसके मंत्री की इंग्लिश लिखेंगे his minister. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें कहा, और कहा की इंग्लिश लिखेंगे सैड। नेक्स्ट क्लॉज को ट्रांसलेट करने के लिए जो कुछ की इंग्लिश लिखेंगे what ever, और होता की इंग्लिश लिखेंगे हैपेंस। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्लॉज है अच्छे के लिए होता है, तो इसकी ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हम लिखेंगे होता की इंग्लिश हैपेंस। उसके बाद दोस्तों अच्छे के लिए होता है, इसकी इंग्लिश लिखेंगे फॉर the best. अगला सेंटेंस है दोस्तों, यह सुनकर Raja को गुस्सा आया और उसने मंत्री को कारावास में डलवा दिया। तो दोस्तों सबसे पहले हमें लिखना है यह सुनकर, इसकी इंग्लिश हियरिंग this. इसके बाद दोस्त और Raja की इंग्लिश लिखेंगे the king. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब गुस्सा आ गया, और गुस्सा आ गया की इंग्लिश लिखेंगे गॉट एंग्री। और दूसरी क्लॉज को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है और की इंग्लिश एंड। तो दोस्तों सबसे पहले हमें लिखना है सब्जेक्ट, और उसने की इंग्लिश लिखेंगे हम यहाँ पे ही। उसके बाद दोस्तों जो पॉजिटिव वर्ब के सेंटेंस होते हैं उनमें गेट जो है वो हेल्पिंग वर्ब के रूप में आता है, लेकिन दोस्तों इसमें गॉट आएगा क्योंकि ये दोस्तों पास्ट का है। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना होता है ऑब्जेक्ट, और ऑब्जेक्ट है इसमें मंत्री को, तो वो दोस्तों मंत्री की इंग्लिश लिखेंगे the minister. इसके बाद दोस्तों हमें लिखना होता है वर्ब, और दोस्तों इस वाले सेंटेंस में वर्ब है डलवा दिया, दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी इम्प्रिजेंट। दोस्तों अगला सेंटेंस है, एक दिन Raja शिकार के लिए जंगल के रास्ते पर था, तब उसे कुछ डाकुओं के द्वारा बंदी बना लिया गया। तो दोस्तों सबसे पहले हम करेंगे पहले वाले सेंटेंस को ट्रांसलेट। लिखना एक दिन की इंग्लिश वन डे। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना सब्जेक्ट Raja, Raja की इंग्लिश the king. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें था, और था की इंग्लिश लिखेंगे वाज। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है ऑब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है जंगल के रास्ते पर, तो दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी on the way to forest.
उसके बाद दोस्तों हमें लिखनी है अदर वर्ड, और अदर वर्ड है इसमें शिकार के लिए, और दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी फॉर his Hunt. दूसरा सेंटेंस ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है तब की इंग्लिश then. दोस्तों ये वाला सेंटेंस जो है वो पास्ट इंडेफिनिट के पैसिव वॉइस का है। दोस्तों इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है उसे, उसे की इंग्लिश ही। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब आया इसमें बंदी बना लिया गया। तो दोस्तों इसकी इंग्लिश लिखेंगे वाज किडनैप्ड, क्योंकि दोस्तों पैसिव वॉइस के रूल्स के अनुसार हेल्पिंग वर्ब के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पर जो मैंने हेल्पिंग वर्ब वाज के साथ किडनैप्ड जो है वहाँ पर सेकंड फॉर्म का यूज किया है। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना होता है ऑब्जेक्ट, और दोस्तों इसमें ऑब्जेक्ट है कुछ डाकुओं के द्वारा। तो दोस्तों इसकी इंग्लिश लिखेंगे बाय सम बैंडिट्स। दोस्तों अगला सेंटेंस है जो अपने भगवान को उसकी बलि देना चाहते थे। तो दोस्तों इसकी ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है जो कि इंग्लिश who. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें चाहते थे, इसकी इंग्लिश लिखेंगे वांटेड। इसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे बलि देने की इंग्लिश, और दोस्तों यहाँ पर बलि देना जो है वो एक इन्फिनेटिव वर्ब है, इसलिए दोस्तों यहाँ पर बलि देने की इंग्लिश लिखने से पहले हम लिखेंगे उसके आगे टू, तो यहाँ पर लिखेंगे टू सेक्रीफाइस। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना ऑब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है उसकी, उसकी इंग्लिश लिखेंगे दोस्तों हिम। उसके बाद दोस्तों हमें लिखने है अदर वर्ड, और इस सेंटेंस में अदर वर्ड है अपने भगवान को, तो इसकी इंग्लिश लिखेंगे टू their God. अगला सेंटेंस है इसलिए वे राजा को अपने पुजारी के पास ले गए। दोस्तों इस सेंटेंस को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है इसलिए की इंग्लिश सो। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वे की इंग्लिश दे। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें ले गए, और ले गए की इंग्लिश लगाएंगे यहाँ पे टुक। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है ऑब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है राजा को, और इसकी इंग्लिश लगाएंगे the king. इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है अदर वर्ड, और दोस्तों अदर वर्ड है इसमें अपने पुजारी के पास। दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी टू their priest. अगला सेंटेंस है जब पुजारी ने राजा की घायल उंगली देखी तो उसने कहा यह संपूर्ण मनुष्य नहीं है। और पहली क्लोज को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है जबकि इंग्लिश when. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट है इसमें पुजारी, और पुजारी की इंग्लिश लिखेंगे the priest. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें देखी, और देखी की इंग्लिश लिखेंगे यहाँ पे शो।
इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है ऑब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है Raja की घायल उंगली, और दोस्तों इसकी इंग्लिश लिखेंगे the Kings injured finger. और दोस्तों दूसरी क्लॉज में दे रखा है तो दोस्तों यहाँ पर तो की इंग्लिश नहीं लिखेंगे, इसलिए दोस्तों यहाँ पे लिखना है हमें सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट है इसमें उसने, उसने की इंग्लिश लिखेंगे ही। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें कहा, और कहा की इंग्लिश लिखेंगे सेड। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट क्लॉज में दे रखा है यह, और यहाँ पर दोस्तों यह की इंग्लिश लिखेंगे दिस। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें है, और है की इंग्लिश लिखेंगे इज. इसके बाद दोस्तों नहीं की इंग्लिश लिखेंगे नॉट. इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है संपूर्ण मनुष्य, और दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी परफेक्ट मैन। अगला सेंटेंस है वह अपनी एक उंगली खो चुका है, हमें बलि देने के लिए संपूर्ण व्यक्ति की ज़रूरत है। दोस्तों ये सेंटेंस भी कॉम्प्लेक्स का है, और इसकी ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें पहली क्लोज को ट्रांसलेट करना होगा, और पहली क्लोज को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है वह की इंग्लिश ही। इसके बाद दोस्तों हम लिखेंगे वर्ब, और इस सेंटेंस में वर्ब है खो चुका है, और खो चुका है कि इंग्लिश आएगी हैज लॉस्ट, क्योंकि दोस्तों खो चुका प्रेजेंट परफेक्ट का है, और दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट के वर्ब को बनाने के लिए हमें हैज़ या हैव का प्रयोग करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने हैज़ लगाया है क्योंकि यहाँ पर कर्ता जो है वो एक वचन है। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है ऑब्जेक्ट, और इस वाले सेंटेंस में ऑब्जेक्ट है अपनी एक उंगली, इसके लिए दोस्तों लिखेंगे his one finger. और दोस्तों दूसरी क्लॉज को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है हम की इंग्लिश बी। उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें ज़रूरत है, और दोस्तों इसकी इंग्लिश आएगी नीड। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है ऑब्जेक्ट, और इस वाली वर्ब का ऑब्जेक्ट है एक संपूर्ण व्यक्ति, तो इसकी इंग्लिश लिखेंगे परफेक्ट पर्सन। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है बलि देने की इंग्लिश, और दोस्तों बलि देने की इंग्लिश लिखेंगे टू बी सेक्रीफाइस्ड। अगला सेंटेंस है इसलिए उन्होंने Raja को उसके रास्ते पर छोड़ दिया। दोस्तों इसकी ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है इसलिए कि इंग्लिश सो, उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है सब्जेक्ट, उन्होंने की इंग्लिश दे, उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब छोड़ दिया लेफ्ट, उसके बाद दोस्तों हमें लिखना ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट है Raja, Raja की लिखेंगे the king. इसके बाद दोस्तों हमें लिखने होते हैं अदर वर्ड, अदर वर्ड है इसमें उसके रास्ते पर, तो दोस्तों इसकी इंग्लिश लिखेंगे ऑन his way. Story का अगला सेंटेंस है Raja अच्छी तरह से समझ चुका था कि सब कुछ अच्छे के लिए होता है। तो सब्जेक्ट है इसमें राजा, राजा की लिख दिया हमने the king. उसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें समझ चुका था, और दोस्तों समझ चुका था वर्ब होती है पास्ट परफेक्ट की, इसलिए दोस्तों इसको लिखेंगे हम हैड अंडरस्टूड। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है अच्छी तरह, और दोस्तों इसकी इंग्लिश लिखेंगे वेल। और दोस्तों दूसरी क्लॉज को ट्रांसलेट करने के लिए सबसे पहले हमें लिखना है की की इंग्लिश that. इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है सब कुछ, और सब कुछ की इंग्लिश लिखेंगे एवरीथिंग। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है वर्ब, और वर्ब है इसमें होता है, और होता है कि इंग्लिश लिखेंगे हैपेंस। इसके बाद दोस्तों हमें लिखना है अच्छे के लिए, इसकी इंग्लिश आएगी फॉर the best.